हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं क्या है। Find the number of terms in the each of the following APs. हमें यहाँ पे टू एपी गिवन है, इनके अंदर हमें क्या निकालना है बच्चों, नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है। नंबर ऑफ टर्म का मतलब एन की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहली एपी हमें गिवन है 7, 13, 19 अप टू 205। इसके अंदर हमें गिवन क्या है, फर्स्ट टर्म 7 है। कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, second term minus first term करके। तो d is equal to second term क्या है 13, फर्स्ट टर्म क्या है हमारी 7, 13 माइनस 7 कितना आ गया हमारा 6 आ गया। तो d की वैल्यू मुझे 6 मिल गई। उसके बाद 205 क्या है हमारी nth term, जो लास्ट टर्म होती है हमारी एपी की, ये लास्ट में ही है। तो ए एन हमें 205 गिवन है और एन की वैल्यू हमने निकालनी है। समझ में आ गया क्वेश्चन में गिवन क्या है और हमने निकालना क्या है। फॉर्मूला क्या लगेगा, A N is equal to A plus N minus one into D. A N क्या गिवन है 205 is equal to A की वैल्यू हमारे पास 7 है, प्लस में एन की वैल्यू निकालनी है इंटू डी की वैल्यू हमें 6 गिवन है। ठीक है, 7 को ले आते हैं इस तरफ, 205 minus seven is equal to N minus one into six. 205 में से 7 गया तो 198 is equal to N minus one into six. ये 6 से हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, काटते हैं इसको 6 से, 6 से इसको काटेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, देखो यहाँ मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पे इसको ऐसे भी कर सकते हो इस स्टेप से। नेक्स्ट हम 198 by six is equal to N minus one, confuse मत होना, 6 से काटो इसको, सिक्स टू सिक्स थ्री जा एटीन, फिर एटीन हो गया सिक्स थ्री जा is equal to N minus one. तो हमारा यहाँ पे क्या आ गया, n is equal to minus one इस तरफ जाएगा, थर्टी थ्री प्लस वन, तो n is equal to क्या आ गया 34। तो इस एपी के अंदर टोटल 34 टर्म होंगी। समझ में आ गया, क्लियर है। सेकंड वाले पे चलते हैं। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखा है बच्चों, AP 18 comma fifteen is to one by two comma thirteen और up to minus forty seven. First term हमें दे रखी है यहाँ पे 18। कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, second term minus first term करके, तो 15 is to one by two minus eighteen करके। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 15 टू जा थर्टी और one, thirty one by two minus eighteen by one, इसका एलसीएम कितना आ गया 2, तो थर्टी वन माइनस एटीन टू जा थर्टी सिक्स, तो कितना आ गया माइनस का फाइव बाई टू। तो डी की वैल्यू आ गई मेरे पास माइनस का फाइव बाई टू, इसको ले लेते हैं ब्लॉक में, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए हम इसको थोड़ी इंपॉर्टेंस दे देते हैं, ब्लॉक में लिख लेते हैं। और हमें nth term A N is equal to दे रखा है माइनस का फोर्टी सेवन।
जो भी डाटा हमें गिवन है वो लिख लिया हमने ब्लॉक के अंदर। अब हमें निकालनी है नंबर ऑफ टर्म्स की इस एपी में कितनी टर्म्स होंगी। A N is equal to A plus N minus one into D से निकलेगी। ए एन की वैल्यू क्या है, माइनस का forty seven is equal to A की वैल्यू क्या है 18 प्लस में एन निकालना है इंटू डी की वैल्यू क्या है हमारी माइनस का फाइव बाई टू, इसको लिख लेंगे ब्रैकेट में। सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे 18 इस तरफ आएगा माइनस का forty seven minus eighteen is equal to N minus one into minus का फाइव बाई टू। ठीक है, क्लियर है। अब माइनस का 47 और माइनस का 18 कितना हो गया, माइनस का 65। अब यहां minus five by two multiply में है, देखो ध्यान से क्या है, माइनस का five by two into N minus one ऐसे है। यहां पे देखो माइनस से माइनस कट गया, 2 की मल्टीप्लाई इससे होगी, 5 नीचे आ जाएगा, तो यहां पे क्या हो गया 65 multiply 2 divide by 5 is equal to N minus one. ठीक है, तो यहाँ पे 5 से कट करेंगे तो इसको 13 हो गया, 13 टू जा क्या हो गया 26 is equal to N minus one, minus one इस तरफ आएगा तो 27 इज इक्वल टू एन। तो एन की वैल्यू आ गई हमारे पास 27 और this is the answer. Number of terms आ गई 27। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी प्रॉब्लम लग रही हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.